सो हेलो एवरीवन, तो अभी जो मैंने अपनी पिछली वीडियो डाली थी इसमें कि मैंने आपसे एक महीने में कैसे आपकी प्रिपरेशन करनी है उसके बारे में बताया था AIRFORCE की। तो उसमें बहुत लोगों ने कमेंट किया आ, कि उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिसके बारे में मैंने बात की थी उस वीडियो में, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं आपके Airforce Airman exam के लिए वो बता दीजिए। तो आज के उस वीडियो में वही बताने वाला हूँ, Group X और Group Y का जितना भी सिलेबस होता है उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिन पर आपको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। मैं फिर से बोल दूँ, आपको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है उन पर। तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको दूसरे टॉपिक्स नहीं पढ़ने या फिर इन्हीं से पूरा पेपर आएगा। ये जो AIRFORCE का लेटेस्ट पैटर्न रहता है एग्ज़ाम का, उसमें ये देखा गया कि इन जो टॉपिक्स से जो मैं बताने वाला हूँ उनसे इनसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, तो इन पे आपको ज़्यादा पढ़ते वक्त ज़्यादा फोकस करना है। सिर्फ इसका मतलब ये है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का जो भी मैं बताने वाला हूँ उसका ये मतलब मत समझिएगा कि पूरा पेपर इन्हीं से आएगा, ठीक है। तो चलिए मैं इंग्लिश का पहले बता देता हूँ जो दोनों ग्रुप्स के लिए कॉमन है, Group X और Group Y दोनों के लिए, ठीक है। तो पहला जो आपको पढ़ना है वो है जो इम्पोर्टेंट मैं बता रहा हूँ वो है टेंसेस। ये जो तीसरा नंबर आप देख सकते हो, ये मैंने सिलेबस का वीडियो डाला था, उसमें मैंने ये आपको पूरा बताया था सिलेबस, उसी से मैं बता रहा हूँ जो आपके सिलेबस में है। तो टेंसेस पहला चैप्टर हो गया आपका। दूसरा जो यहाँ पर जिससे बहुत क्वेश्चंस आते हैं वो है प्रेपोजिशंस, जो सिक्स नंबर आप देख सकते हो प्रेपोजिशंस, इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। और और मैं एक चीज़ आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, ये ईडियम्स एंड फ्रेसेस से एक क्वेश्चन इसमें पक्का रहता है। आप ध्यान से सुनिएगा जो जो मैं बोल रहा हूँ, लास्ट तक इस वीडियो को देखिएगा, जो जो मैं बता रहा हूँ इसमें वो ध्यान से सुनिएगा। ईडियम्स फ्रेसेस से एक क्वेश्चन आएगा आपका, नरेशन से एक क्वेश्चन आएगा, एक्टिव पैसिव से एक क्वेश्चन, ये तो पक्का है। मतलब इन चीज़ों का ये पक्का है कि ये एक ही क्वेश्चन आएंगे और इससे ना तो ज़्यादा होगा और ना ही कम होगा। तो अब आपको समझना है कि नरेशन आपको करना है, एक्टिव पैसिव करना है या नहीं, ये आपकी इच्छा है, क्योंकि एक क्वेश्चन तो आएगा और इससे ज़्यादा नहीं आएगा, ये आप मान सकते हो। देखिए मैं क्या पर टिप देना चाहता हूँ आप लोगों को, नरेशन हो चाहे ये एक्टिव पैसिव हो, इसमें से आपको, क्योंकि चार ऑप्शंस में आपको एक सही होगा उसमें, तो आपको कुछ ऑप्शंस ऐसे मिलेंगे, हो सकता है दो या फिर तीनों ऑप्शंस जो उस सेंटेंस से, जो रियल सेंटेंस दिया गया उससे उनका मतलब बिल्कुल अलग होता है। तो सीधे आप देख के उनको एलिमिनेट कर सकते हो। ये एक ट्रिक होती है, आप अगर आपको रूल नहीं पता है तो भी, क्योंकि अगर आपको मतलब समझ ही है तो कुछ सेंटेंस तो उसमें ऐसे दे रहते हैं ऑप्शंस जो बिल्कुल मीनिंग को सेटिस्फाई नहीं करते हैं। वैसे भी इनके जो आते हैं पेपर में बहुत आसान से होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अब डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट में दैट होता है, टोल्ड होता है, तो कुछ आपको ऑप्शंस मिलेंगे, मिलेंगे, ये तो बेसिक सी चीज़ें होती हैं, और कुछ आपको वहाँ पर ऑप्शंस मिलेंगे जिनमें टोल्ड नहीं होगा, तो वो आप देख के एलिमिनेट करना सीखिए। और इसी वजह से मैंने आपको पिछले वीडियो में बोला था कि प्रैक्टिस पेपर, ये आप लोगों को प्रैक्टिस पेपर बताएगा कि कैसे आपको एलिमिनेट करना है क्वेश्चन। तो मैं फिर बोलूँ कि आप लोग प्रैक्टिस पेपर लगाते रहिए, ठीक है। तो एक मैंने आपको बताया टेंसेज और बताया मैंने आपको प्रपोजिशंस, ये दो चैप्टर हैं इंग्लिश में जो कि जो कि कोर है इंग्लिश की, जिससे बहुत क्वेश्चंस आपके हो, हो सकते हैं। डायरेक्ट तो नहीं आएगा, जैसे प्रपोजिशन तो डायरेक्ट आता है, टेंसेस डायरेक्ट तो नहीं आएगा, लेकिन एरर में आ जाता है और बहुत चीज़ों में टेंसेस मदद करता है। उसके बाद एक चैप्टर मैं बोलूँगा एडवर्ब्स। एडवर्ब्स भी बहुत यहाँ पर चैप्टर इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो तीन चैप्टर मैंने आपको बताया इंग्लिश में, और नाउन्स और प्रोनाउंस, ये आपका ऑर्डर होना चाहिए। पहले तो टेंसेस, फिर प्रपोजिशंस, एडवर्ब्स और नाउन्स एंड प्रोनाउंस, ये चार चैप्टर हैं जो कि आपको फोकस ज़्यादा करना है जिनमें इंग्लिश में। और ये इडियम्स और फ्रेजेस और नरेशन मैंने बताई दी आपको एक्टिव पैसिव में कि इनके एक एक क्वेश्चंस तो पक्का आएंगे। इसके बाद आ जाते हैं आपके फिजिक्स का। फिजिक्स जो कि Group X में आती है, उसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो जाते हैं। उसमें आ, पहला चैप्टर आपका वर्क एनर्जी एंड पावर। और इस इससे पहले कि मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताऊं, एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूं फिजिक्स के लिए। जितने भी आपके पास ट्वेल्थ की बुक होगी, ठीक है, ट्वेल्थ की नहीं तो और भी कोई बुक होगी, उसमें फॉर्मूले उसके एक जगह पे कहीं भी कॉपी में हर चैप्टर के फॉर्मूले, क्योंकि न्यूमेरिकल्स आते हैं, फोर्टी परसेंट न्यूमेरिकल आप समझ लीजिए आपके पेपर में फिजिक्स के मिलेंगे। तो न्यूमेरिकल वहाँ पर AIRFORCE में डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड आते हैं, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड, कोई ट्रिक नहीं होता उनमें ज़्यादा। तो आपको जितने भी चैप्टर्स के फॉर्मूले रट लेने हर चैप्टर के, आपका जो न्यूमेरिकल सेक्शन है, न्यूमेरिकल पार्ट है, वो आराम से इसी से ख़त्म हो जाएगा, डायरेक्ट आपको फॉर्मूले रटने से ही, आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट फॉर्मूले से, और फॉर्मूले के अलावा एक दो दो तीन क्वेश्चन उस फॉर्मूले में प्रैक्टिस कर लीजिए, डायरेक्ट फार्मूला याद कर लोगे वहाँ पर आपसे क्वेश्चन नहीं होगा, तो उस पर थोड़ा सा बस प्रैक्टिस आपको करने की ज़रूरत है। फॉर्म जो न्यूमेरिकल पार्ट है वो आपका ऐसे ही खत्म हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं थ्योरी के लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जैसे होता है वर्क एनर्जी पावर, उसके बाद आ जाता है आपका ये इलेक्ट्रोस्टैट्स का पूरा पार्ट, जिसमें कि आपका Coulomb's law, electric field, potential, capacitor, ये सब आ जाता है इलेक्ट्रोस्टैट में आपका। उसके बाद आता है magnetic effect of current and magnetism, इसमें आपका पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पार्ट आ जाएगा। इसी में आपको समझिए पूरा मैग्नेटिज्म जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है ये मैग्नेटिक, ठीक है। तो मैंने क्या बताया आपको, वर्क एनर्जी पावर पहला चैप्टर, दूसरा इलेक्ट्रोस्टैट और तीसरा मैग्नेटिज्म और चौथा होना चाहिए आपका ऑप्टिक्स। ये चार चैप्टर आपको अच्छे से इनका थ्योरी पढ़ के जाना है। ऑप्टिक्स में जैसे कि कैसे थ्योरी में क्वेश्चन बन सकता है कि कॉन्वेक्स लेंस के यूजेस क्या हैं, कॉनकेव लेंस के यूजेस क्या हैं, जो आप गाड़ियों में मिरर यूज़ होता है वो किस टाइप का मिरर मिरर होता है, शेविंग मिरर किस टाइप का मिरर होता है। तो ऑप्टिक्स में ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं। आपने जब प्रैक्टिस पेपर लगाओगे तो आप एक जनरल ट्रेंड देखोगे क्वेश्चंस का। आपको एक क्वेश्चन तो ऐसा मिलेगा कि आ, ये मिरर कौन सा टाइप का मिरर होता है, शेविंग मिरर कौन से टाइप का, शेविंग के लिए हम कौन सा मिरर यूज़ करते हैं, एक जनरल ट्रेंड आपको ट्रेंड आपको मिलेगा। और ऐसा ही पेपर में बिल्कुल आता भी है, तो आप उसी ट्रेंड के अनुसार आपको पढ़ना है।
जो भी चीज़ आप देख रहे हो कि ये रिपीट हो रही है उसको आपको ढंग से पढ़ना है, ठीक है। तो मैं फिर से बता देता हूँ, work energy power, electrostatics, magnetism और ऑप्टिक्स, इसका आपको थ्योरी भी अच्छे से पढ़। और एक ये भी इसमें मॉडर्न फिजिक्स जिसको बोलते हैं, ये इसमें जैसे क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आता है कि आपको एक एटम एलिमेंट दे देगा और उसमें बोलेगा कि इससे हीलियम एमिशन हुआ है या फिर अल्फ़ा अल्फ़ा पार्टिकल डिके हुआ है, तो इसका बाद में एटॉमिक नंबर जैसे कि आप जानते हो, जैसे कि जेड और ये ए है और ये कोई एलिमेंट एम है, तो उसका कैसे होता है अगर हीलियम एमिशन होता है जेड माइनस टू, यहाँ से दो कम हो जाता है और ऊपर से चार कम हो जाता है। तो ये क्वेश्चन आते हैं कि अल्फ़ा एमिशन में क्या होगा, बीटा में क्या होगा, गामा में, ये क्वेश्चन इसमें भी बनते हैं मॉडर्न फिजिक्स में। तो ये आप, ये भी आप अच्छे से आपको पढ़ना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स, एक्स ग्रुप की जो मैथमेटिक्स है उसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको फोकस करना है जिनमें पहला तो तीसरा नंबर जो आप देख रहे हो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, इसमें कुछ फार्मूले होते हैं, फार्मूले से पूरा खेल होता है। For example sine inverse x plus cos inverse x pi by is equals to pi by two और sine inverse x equals to cos inverse under root one minus x square. For example मैं बता रहा हूँ, इसमें आ, मेरे हिसाब से दस पन, दस के करीब फॉर्मूले हैं, वो आपको अच्छे से पढ़ लेने हैं और उन्हीं से एक दो दो क्वेश्चन तो पक्का आएंगे इसमें। उसके बाद आ जाता है आपका चैप्टर ये ये कोर है, अब देख रहे हो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आपका पूरा straight line, circles, parabola, ellipse, hyperbola पूरा आ जाता है। ये कोर है एकदम, इससे बहुत क्वेश्चंस आपको मिलेंगे एकदम अच्छे से इसमें ये। और देखिए मैथ्स के लिए मैं फिर से बोलूँगा, जो कि मैंने पिछले वीडियो में बोला था कि जम के प्रैक्टिस कीजिए। अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं मिल रहा है तो वहाँ पे आप क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। और कॉन्फिडेंस कैसे मिलेगा, जम के कलम उठाइए, कि कॉपी रखिए, बस शुरू हो जाइए। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्या है, फॉर्मूले हैं, और सिर्फ फॉर्मूले रटने से ये मान के चलिए कि आपको वहाँ कुछ नहीं होने वाला। फॉर्मूले रटने से सिर्फ नहीं होगा, फॉर्मूले रटिए, उसके बाद अप्लाई तब तक करिए जब तक आपको कॉन्फिडेंस वो मिल ना जाए कि अब कैसा भी सवाल आ जाएगा वहाँ पर मैं कर दूंगा। तो वो कॉन्फिडेंस आपको तभी मिलेगा प्रैक्टिस से। तो मैंने क्या बोला आपको, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आईटीएफ यानी कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। और उसके बाद ये आप आ जाता है आपका डिटर्मिनेंट मैट्रिसेस। डिटर्मिनेंट मैट्रिसेस लगभग लगभग एक सेम चैप्टर से हैं, तो अगर आपकी एक भी चैप्टर में कमांड है तो दोनों आपके कवर हो जाते हैं, मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट्स में। और उसके बाद आ जाता है आपका इंटीग्रेशन, जिसमें कि इंडेफिनिट और डेफिनेट। डेफिनेट में कुछ फार्मूले भी होते हैं आपको रटने पड़ते हैं, और इंडेफिनिट में आपको पूरा प्रैक्टिस से ही आएगा। तो फिर से मैं बता देता हूँ, Group X मैथमेटिक्स के लिए आईटीएफ यानी कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, पूरा कोऑर्डिनेट, मैट्रिसेस, डिटर्मिनेंट्स और इंटीग्रेशन, ठीक है।
उसके बाद इंग्लिश का तो मैंने आपको बता दिया, दोनों में सेम होता है, चाहे Group X हो वाई हो। अब ग्रुप वाई लोग के जो जो स्टूडेंट्स हैं उन लोगों की बात कर लेते हैं। तो ग्रुप वाई में रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस में, इसमें मैं इंपॉर्टेंट क्या बताऊं आपको, इसमें आपको रीजनिंग मैंने पहले बोला था कि आपको नहीं पढ़ना ज़्यादा, फोकस नहीं करना है रीजनिंग में। जनरल अवेयरनेस आपको दस दस क्वेश्चन रोज़ डेली करने करना है, इसमें कुछ मैं इंपॉर्टेंट नहीं बता रहा हूँ, कुछ बताने लायक है भी नहीं। मैथमेटिक्स में आ जाते हैं, मैथमेटिक्स जो ग्रुप वाई का उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है, तो कोर है परसेंटेज, परसेंटेज जड़ है हर चैप्टर की। मैं जिस ऑर्डर में बता रहा हूँ आप उसी ऑर्डर में फॉलो भी करिएगा। परसेंटेज के बाद आप उठाइएगा रेशियो एंड प्रोपोर्शन, ठीक है। अब परसेंटेज मैं फिर से बोल रहा हूँ, इसको आपको ज़रूर करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है परसेंटेज। उसके बाद है ratio and proportion, time distance and speed, profit and loss. ये चार चैप्टर, ये आप समझ लीजिए चार चैप्टर से आपका Group X मैथमेटिक्स का फोर्टी परसेंट या फिर फिफ्टी परसेंट पेपर आता है इन चार चैप्टर से। Percentage, time distance and speed, ratio proportion और और प्रॉफिट एंड लॉस, एक दो और ये ये, ठीक है, तीन चैप्टर्स हैं, चार चैप्टर्स, ठीक है। और फ्रैक्शन एवरेज तो बहुत आसान सा चैप्टर है वो, उसमें डायरेक्ट फॉर्मूला करके आप भी यूज़ कर सकते हो। तो ये चार चैप्टर्स इसमें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जो आपको मैंने बताया। मैं फिर से बता देता हूँ, ratio and proportion, percentage, profit and loss और टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड। उसके बाद जीके और जीके में वही आपका जो जनरल अवेयरनेस हम बात की है, सिविक्स, ज्योग्राफी और करंट और जो हिस्ट्री है उसका आपको दस दस डेली क्वेश्चंस करने हैं, ये कवर हो जाएगा। तो ये थे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। कुछ डाउट है आपका कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए अगर आपको पसंद आया हो। चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो करिए, कोई डिमांड है वो अभी आप कमेंट सेक्शन में रख सकते हो। मैं आपके एग्ज़ाम तक आप लोगों के लिए ऐसे वीडियो बनाता रहूँगा, AIRFORCE के जो भी स्टूडेंट्स हैं। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ। धन्यवाद।